नमस्कार आप सभी को नवरात्री की हार्दिक शुपकामना है। और चले इसी पर बातशीत करने के लिए हमारे साथ आज स्टूडियो में मौझूद है। स्रश्टी, इस्थिती, विनाशना, शक्ती, भूते, सनातनी, गुणाश्रेई, गुणामई, नारा येनी, नमोस्तुते। सभी देश-प्रदेश वासियों को नवरात्री पर्व की हार्दिक शुपकामना है। ब्रमचारणी, ब्रमचारणी का अर्थ तप की चारणी, यानि की तप का आचरन करने वाली। देवी का यह रूप पूर्ण जोतिर में और अत्यन्ती भव्य है। इस देवी के दाए हाथ में जबकी माला है और बाए हाथ में ही है कमंडल धारन किये हुए है। मा दुर्गा का ही है स्वरूप भक्तों और सिद्धों को अनन्थी फल देने वाला है। इनकी उपासना से तप, त्याग, वेराग्य, सदाचार और संयम की व्रधी होती है। पूर्व जनम में इस देवी ने हिमाले के घर पुत्र रूप में जनम लिया था। और नारज जी के आदेश से भगवाई शंकर को पती रूप में प्राप्त करने के लिए नोंने घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण इने ब्रह्म चारणी नाम से संबोधित किया गया। इसके साथ में आपसे ये भी जानकारी चाहूंगी क्योंकि नवरात्री में नौ दिन नौ रंगों का विशेश मैत होता है। अगर हम नौ दिन जोत लेते हैं तो हमें रोजाना नौ दिन जोत लेनी पड़ेगी। और इस चीज का हमें ध्यान रखना है जहां हम नवरात्रे बिठा रहे हैं, वे हमारे घर का इशान कोन हो, यानि की नौर्थ-िस्ट कॉर्णर और हम जो चौकी बिछा रहे हैं उस चौकी पर हमें लाल कपड़ा बिछाना है काला और नेला कपड़ा हमें वहाँ पर नहीं बिछाना है से परिवार हम पूजा करें, हम जोत लें और मद रुगा की आर्थी करें और जो भ्रमचारणी का जो एक प्रमुख मंत्र है वो मंत्र में अवमारे दर्शकों को बताना चाहूंगा या देवी सर्व भूतेशू भ्रमचारणी रूपें संस्तिताए इस मंत्र का जाप हमारे दर्शक जरूर करें जो भ्रमचारणी जो माता है इनका प्रमुख मंत्र है अगर इस मंत्र का जाप अगर हमारे जाताख 108 कि अगर एक माला भी अगर प्रति दिन करते हैं तो यह उनके लिए बहुती शुपधायक और फलदायक नहीं ये तो हो गई पूजन विधी की बात लेकिन हम आपसे ये भी जाना चाहेंगे कि अगर इन देवी की पूजा राधना की जाती है तो ऐसा भी कहा जाता है कि कठिन वक्त में भी कठिन संगर्शों के दौरान भी हमारा मन जो है वो विचलित नहीं होता और आजकर के समय में सब से बड़ी समस्या सभी के सामने ये है कि किस तरह से जो है हम अपने मन को सयम में रखें तो आप बताइए कि उसका क्या उपाया और क्या उसके लिए कोई मंत्र है बिल्कुल बहुत अच्छा प्रशनी कि आपने देखिए ब्रह्म चारिनी से हमें यहीं सीखने को मिलता है कि कठिन संगर्शों बेभी मन को विचलित नहीं करना चाहिए हमें आत्म सयम नहीं खोना चाहिए देखिए नवरात्री के जो दिन है इसको शक्ति के स्वरूप दिन माना जाता है और शक्ति कौन है शक्ति ब्रहमांड का व्या स्वरूप है क्योंकि इस संसार में जितनी भी शक्ति नहीत है चाहिए वो मानव में हो चाहिए प्राणी में जा किसी जीव में वो शक्ति का ही रूप है तो इसके लिए अगर आप माता की अगर सच्चे मं से साट्विक रूप से देखिए सात्विक्ता का मैं शब्द का उपयोग यहाँ पर इस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यह नौ दिन आपको बहुती संयम से और सात्विक रहना है सात्विक रहने का मतलब यहाँ पर यह है कि आप अपने मन को काबू में रखे और अगर जिस दिन आपका मन काबू में हो गया उस दिन ये समझ लीजिए कि आपकी काफी चीजे वो खतम हो जाएंगी काफी समस्य हैं आपकी खतम हो जाएंगी तो आप माता का नौ दिन है इस दिन आप सहियम से रहें सात्विक रहें सात्विक रहने का मतलब यहाँ पर है कि आप सात्विक कपड़े पहने आपका जो भोजन है वह भी सात्विक होना चाहिए आप लसन प्याज का उपयोग ना करें और मैं और भी कई चीज़े आमारी दर्शों को बताना चाहूंगा जो नवरात्र में उनको नहीं करनी है और क्या उनको करना है जो चीज नहीं करनी है वो मैं आपको पहले बताता हूँ देखिए नवरात्री में एक तो आप नाखुन काटने से बचें और अपने बालों को काटने से बचें आपको नवरात्री में ना तो आपने नाखुन काटने है नहीं अपने बाल कटवाने है चमडे की चीजों का उपयोग अगर जितना जादा कम करेंगे नवरात्री के 9 दिनों में उतना ही आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा और अगर आप फलहार करते हैं जितना फलहार आप करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा कि आखिरकार ऐसा क्यों कहा जाता है कि नवरात्री के 9 दिनों में खानपान का विशेश तोर पर ध्यान रखना चाहिए और ये तमाम चीज़े जो आपने नहीं बताई वो नहीं करने चाहिए क्या इसके पीछे की पूरी कहानी है क्योंकि दर्शकों के मन में एक शंका जरूर रहती है कि अगर हम इन चीज़ों को करेंगी तो हमारे साथ कुछ घटित हो जाएगा तो ये भी आप जड़ा सपष्ट कीजिए जी बिलकुल देखिए जो सारा खेल है वह मन का है एक कहा जाता है कि जाकी रही भावना जैसी प्रभू मूरत तिती ने दिख वैसी जिसकी जैसी भावना होगी प्रभू के दर्शन भी उसको उसी रूप में होंगे तो सिर्फ मैं आपको अपने दश्चों को इतना बताना चाहूंगा कि ऐसा नहीं है कि अगर आप ये नहीं करेंगे तो इसा नहीं होगा पूरे नौ दिन आ वरत करें और अगर किसी को लगता है किसी के पास time की समस्या है किसी का office और किसी के shift problem है तो वो पहला नवरात्रा या आखरी नवरात्रा करें तो उनको भी उतना ही फल मिलता है लेकिन मैं बारबार ये जो शब्दी यूज़ कर रहा हूं सात्विकता का सात जिकता नौ दिनों के लिए बहुत जरूरी है अगर आप ये सात्विक होकर के अपने पूर्ण विश्वास के साथ में मा की अराधना करेंगे तो आपको नवरात्री का जो फल है वह अधिक मिलेगा बचली आगे आपसे हम पूर्ण पूजा विदी भी जाना चाहेंगे जो लोग वरत कर रहे हैं नवरात्री के नौ दिनों में उन्हें किस तरह से पूजा करनी चाहेंगे जी बिलकुल पूजा करते समय सबसे पहले हाथों में फूल लेकर के मा इनका ध्यान करेंगे और फिर मंत्र बोलेंगे इसके बाद देवी को पंचामरत से इस्तनान कराएंगे फिर अलग लग तेरे के फूल अक्षर्थ कुमकुम सिंदूर मा को अर्पित करेंगे देवी को सफेद और सुगन्दित फूल हम चढ़ाएंगे इसके बाद देवी मा को हम प्रसाद चढ़ाएंगे और आचमन कराएंगे प्रसाद के बाद में हम इनको पान, सुपारी भेट करेंगे और प्रदिक्षना करेंगे यानि कि तीन बार अपनी ही जगे खड़े होकर भूमना पड़ेगा उसके बाद में प्रदिशना के बाद में घीमे कपूर मिलाकर देवी की परिवार समेथ हम आर्थी करेंगे इसके बाद हम शमा प्रातना करेंगे कि अगर हमसे कोई त्रूटी हो गई है या शमा हो गई है तो हमें माफ कीजिए इसके बाद हम प्रसाद चढ़ा करके हम प्रसाद को वित्रित करेंगे अच्छा ये भी आपसे जानकारी चाहेंगे कि जो दर्शक नवरात्री के 9 दिनों में उपवास रखते हैं, वो अपना उपवास किस तरह से खोले? देखे, जो हमारे दर्शक अगर पूरे 9 दिन नवरात्रे कर रहे हैं, उनके लिए में बताना चाहूंगा, जैसा मैंने पहले बताए कि तलिये चीजों का उपयोग बिल्कुल भी ना करें, वो फलाहर करें और एक टाइम पर भोजन करें, अगर वो हैं बोजन शाम के समय पर क जैसी श्रद्दा हो, वो उसी इसाफ से उपवास करें, लेकिन अगर आप खाना खा रहे हैं, अगर पूरे नवरात्र में अगर एक टाइम पर खाना खा रहे हैं, तो आप शाम के समय पर अपना वरत खोलें, और मैं एक चीज़ और बताना चाहूंगा, कि पहले देवी मा क मंदिर जाकर के मातरानी के दर्शन करने के बाद में, अगर आप अपना वरत खोलते हैं, तो यह आपके लिए बहुती अत्यदिक लाब धैग रहेगा, यह भी आपसे जानकारी चाहेंगे कि जीवन में मा ब्रहमचारिनी का ध्यान करना क्यों हमारे लिए अतिया आवशक है क्यों हमें निरंतर उनका ध्यान और विग्रे करना चाहिए? कि अगर वो भ्रहमचारिनी की अगर अराधना कर रहे हैं, तो उनसे उनको तप सीखना चाहिए, क्योंकि तप का जो फल होता है, और जो मेहनत का जो फल होता है, वो बहुत यतिया दिक अच्छा होता है, तो अगर आप किसी भी चीज़ को लेकर के तप करेंगे, प्राथना बने रहे हैं जीवन है, वो बहुत ही मतलब महतुपूर्ण जीवन होता है, क्योंकि विध्यारती वर्क से ही इनसान अपने आपको प्रेडित करता है, आगे अपने करियर को चुनने के लिए, तो विध्यारती वर्क के लिए यह जो 9 दिन है, यह बहुत ही मतलब महतुपूर्ण दिन है, अगर विध्यारती वर्क में मैं मानता हूँ कि आजकल ज्यादा समय नहीं रहता है, आजकल शिक्षा में काफी विध्यारती बिजी रहते हैं, कोई अपने competitive exam की तयारी में बिजी हैं, कोई किसी प्रकार के उसमें बिजी हैं, तो अगर वो पूजा के समय, अगर उनको समय मिल में जाब करेंगे, तो यह उनके लिए बहुत ही शुफल दाय करेगा, मंत्र इस प्रकार है, या देवी सर्व भूतेशु, विध्यारूपेण संस्तिताए, नमस्तस्य, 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 नमुनमे, देखिए यह महासरस्वती का बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है, और यह गायत्री मंत्र है, और एक मंत्र में हमारे दर्शकों को और बताना चाहूंगा, जो की विध्यारती वर्ग के लिए है, या कुंदेंतुशार धावला, या शुबर वस्तरावरता, या वीना, वर्धन मंदिकरा, या श्वेत पदमासना, या ब्रहमाचों संकर, प्रभक लाबदाय कुदा, जो भी हमारे दर्शक इस वक्त हमें देख रहे हैं, जरूर उनके मन में एक प्रश्न होगा, क्योंकि देखे, जीवन में सब के दुख आता है, और ऐसे दुख, क्योंकि अभी कोरुना काल भी चला है, ऐसे में लोग बहुत से दुखों के बीच, लोगो अगर आप अपने घर में लक्ष्मी का वास चाहते हैं, और अगर आप अपने घर में सम्रद्धी चाहते हैं, तो आप एक साथ घर में पूजा करें, एक साथ घर में जोत लें, और मैं एक उपाय भी हमारे दर्शकों को बतना चाहूंगा, अगर वो है नौ दिन, पूरे नौ दिन अगर नवरात्राओं में, अगर वो रोजाना इसको करते हैं, तो उनके लिए लक्ष्मी का जो मार्ग है, वो ह प्रशस्त होगा, और उनके लिए काफी चीज़ जो है, वो सुगम हो जाएंगी, आपको करना क्या है जो घर की ग्रह लक्ष्मी है, ग्रह लक्ष्मी का मतलब जो घर को पूरा समभलती है, पूरा करती है, वो रोज सुबह नवरात्रों में नित उठकरके, जल्दी उठकरक उसको जो घर की में दहरी है, जो घर के हमारा में गेर्ट होता है, जहाँ पर हम गनेजी विरास्ते हैं, उस जगे पर उस दहरी पर एक लोटा जल रोज वहाँ पर फैलाएं, तो उससे क्या होगा लक्ष्मी का जो मार्ग होगा, वह प्रशस्त होगा, और उसमें थोड़ी स जो नौकरी करते हैं, नौकरी पेशा करने वाले लोग हैं, और अगर उनकी पास वक्त की थोड़ी सी कमी है, वो ये जो पूजन विदी है, वो पूरी तरह से प्रोसेस में फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, पूजा अर्चना नहीं कर पा रहे हैं, तो वे किस तरह से इन नौ दिन नारी शक्ति का सम्मान करें और जो उनकी माता है उनका वह सम्मान करें तो उनको भी निश्चित उतना ही फल मिलेगा जितना नवरात्रे करने पर मिलता है और मंत्रो चार, देखिए मंत्रों में बहुत शक्ती है मंत्रो चार में बहुत शक्ती है क्योंकि जितने भी देवी देवता हैं ये सब मंत्रों के ही अधीन है तो अगर आप नहने के बाद में, अगर मंत्र जाब भी अगर करते हैं अम दुम दुरगाय नमा बस इतना ही आपको बोलना है अगर ये मंत्र का जापी अगर आप करते हैं तो निश्चेति आपको उतना ही फल मिलेगा जितना पुण नवरात्रय करने पर मिलता है देखे, पूजन विदी की हमने बात करी, लेकिन आपसे ये भी हम जानना चाहेंगे, और हमारे दर्शक भी बिल्कुल जानना चाहेंगे, कि जब मा ब्रहमचारणी की पूजा की जाती है, तो उस वक्त वो क्या-क्या चीजे हैं, जिनका भोग मा को लगाया जाए, ताकि वे आपसे ये भी जानना चाहेंगे, कि वैसे तो कन्याय जो है, वो हमेशा ही भगवान का स्वरूप होती है, लेकिन विशेश तौर पर नवरात्रे की नौ दिनों में, क्यू कन्याओ का विशेश महत हो है, और जब समापन होता है, अश्पिन वमी, कब भी कन्याओ को घर पे या रामंत्रित किया जाता है, उन्हें खाना किलाया जाता है, उनके पैर्च हुए जाता है, तो इसका क्या विशेश मैथ वह इन नौ दिनों में करने आओगा। नौ कन्याओं को बुला करके, उनके साथ में छोटे बच्चरी लांगुरियों को बुला करके, आप उनको भोजन कराते हैं, भोजन के साथ में यथा शक्ति उनको दर्शना देते हैं, उनके आप चरन दुलवाते हैं, तो यह मालीजे कि साक्षा दुर्गा का, यानि साक्षा शक्ति का स्वरूप आपको आशिर्वात देता है तो अगर आप नवरात्री पूर्ण कर रहे हैं नौ दिन वरत रख रहे हैं और अगर आप या अश्टमी पे उनका समापन कर रहे हैं या नवमी पे आप उनका समापन कर रहे हैं तो यह आपके लिए बहुती ज़्यादा अत्यन्त आवशक है कि आप कन्या भोजन करा करके, कन्याओं को जिमा करके उनको यथा शक्ति दर्शना दे करके उनको अपने घर से विदा करें। जोडते हुए. तो इस तिवहार को बहुती हर्शुला से मनाए और सात्विक रहकरके, मैं वापिस शब्द का यूज़ करना चाहूंगा, दो इस नौ दिनों में जितना आप सात्विक रहेंगे, जितना भोजन सात्विक करेंगे, जितने सात्विक रहेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा और उतना ही आपको नवरात्री पर्व का ये महलीजे फायदा मिलेगा और जो मातारानी है वह आपसे बहुत ही प्रसंद रहेंगी सुक, सौभाग या सम्रदी ये आपके घर पर हमेशा बनी रहें बहुत बहुत शुक्रिया जो तीश चारह अनुबख शर्मा आपका आपने हमीं वो तमाम बाते बताई जो एक दर्षक जानना चाता है तमाम पूजन विधी और केसे तरा से पूजा अर्चना की जाए आपका बहुत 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 शुक्रिया और इस पेशकश में फिलाल के लिए इतना ही आप बने रही हमारे साथ और नवरात्री के आपको हारदिक शुब कामना है